Hello guys, welcome to my channel education tech point. और हम आज स्टार्ट करने वाले हैं क्लास एट्थ का computer. ये क्लासेस CBSE बोर्ड के लिए है और एक चैप्टर नंबर फर्स्ट आज हम स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है computer network. ये चैप्टर बड़ा है बड़ा है इसकी वजह से ये कई पार्ट में हम कंप्लीट करेंगे। और चैप्टर स्टार्ट करने से पहले please subscribe my channel and press the bell icon. अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं हम अपने चैप्टर की तरफ, स्टार्ट करते हैं। इसमें हम सीखेंगे कि नेटवर्किंग क्या होती है। तो सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन ले लेते हैं इसके चैप्टर के बारे में। The term network in computing system means two or more computer connected to each other. Network mean means two or more computer connected to each other to sharing data and resources. Computing का मतलब नेटवर्क, computer में नेटवर्किंग का मतलब क्या होता है, दो या दो से अधिक कंप्यूटरों को जोड़ना और उनके इंफॉर्मेशन को शेयर करना, उनके डेटा को शेयर करना। शेयर करने का मतलब है कि मेरे पास दो तीन computer जुड़े हुए हैं, मैं एक computer से डेटा दूसरे computer में भेजना चाहता हूँ, तो मैं बाई computer के नेटवर्क के थ्रू मैं डेटा एक computer से दूसरे computer में भेज सकता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं इस डायग्राम में कि ये पहला computer है जिससे ये कई computer जुड़े हुए हैं। जो computer जुड़े होते हैं वो क्लाइंट कंप्यूटर्स कहते हैं। और हम इस इन सभी computer के थ्रू हम यहाँ इसको प्रिंट दे सकते हैं। यही हमारी क्या होती है, नेटवर्किंग होती है। चल चलिए आगे पढ़ते हैं इसके बारे में। A computer network can be defined as a group of computer and other peripheral devices. Computer क्या होता है, computer को कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि computer का groups and other peripheral device. Peripheral device होती हैं हमारी, जैसे कि प्रिंटर है, माउस है, कीबोर्ड है, ये हमारी पेरिफेरल डिवाइस होती हैं। That are linked together for sharing data and hardware resources, जो एक दूसरे से लिंक होती हैं। आप देख सकते हैं कि ये सारी एक दूसरे से लिंक हैं हार्डवेयर डिवाइसेस के through. For example, if one of computer in a network, ये computer मेन computer हमारा नेटवर्क में होता है, हैज अ प्रिंटर अटैच्ड, और इसमें हमारा प्रिंटर अटैच है <clears throat> to it that then all a computer in that network can be access by printer, और ये सारे computer जो कनेक्ट हैं वो हमारे प्रिंटर को इससे एक्सेस कर सकते हैं। I hope that कि आपको समझ में आया, आया होगा कि नेटवर्किंग क्या होती है। नहीं समझ में आया हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में या फिर कमेंट बॉक्स में इजीली आपको समझा दूंगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।
Uses of networking, networking के यूजेस क्या क्या हैं हमारे। Number one, efficient use of storage media, मतलब स्टोरेज मीडिया यानी कम स्टोरेज में ही काम चल जाता है हमारा। ओके, प्रीसर्विंग इंफॉर्मेशन, प्रीसर्व माने होता है सुरक्षा, मतलब जो इन्फॉर्मेशन होती है वो सुरक्षित रहती है। Reduction hardware cost, hardware cost में क्या होता है कि इतना लागत नहीं लगती है, आसानी से कम लागत में काम हो जाता है। एफिशिएंसी, कार्य करने में बहुत आसानी होती है, कार्य क्षमता इसकी अच्छी होती है। रिडंडेंसी, इसमें कई सारी डिवाइसें जो फालतू बनी हमें लगानी पड़ती हैं तो इसमें ये आसान हो जाता है हमारा। Quick document delivery, document delivery मतलब नेटवर्किंग में डॉक्यूमेंट हम एक जगह से दूसरी जगह आसानी से भेज सकते हैं। Need for computer network, computer network की आवश्यकता क्यों पड़ी, सबसे पहले ये जानना चाहेंगे हम। नाउ अ डेज आजकल computer network are a vital part of any organisation. Computer आजकल हमारा नेटवर्किंग बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है एनी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। Some of advantage of computing network, computer network के एडवांटेज क्या है हम पढ़ते हैं। रिसोर्स शेयरिंग, इनको शेयर कर, जो भी रिसोर्सेस हैं उनके शेयरिंग के उनके बारे में पढ़ते हैं। All computer in our network can share resource such as a printer, हम इसमें हम प्रिंटर नेटवर्क में ले सकते हैं, फैक्स मशीन नेटवर्क में ले सकते हैं, मॉडेम ले सकते हैं एंड स्कैनर, स्कैनर हम रिसोर्स में ले सकते हैं। File sharing and remote database access, file share करना और डेटाबेस को रिमोट करना, कंट्रोल करना। A computer network allow sharing of files and access to remote database, मतलब हमारे पास उसका कंट्रोल होता है कि हम डेटा को शेयर कर सकें। We can easily access the files, हम फाइल को आसानी से एक्सेस कर सकते हैं, इस स्टोर कर सकते हैं ऑन वेरियस कंप्यूटर, जो हमारे पास कुछ कंप्यूटर्स हैं उनमें ऑन अ नेटवर्क, और किसके थ्रू, नेटवर्क के through. Also network allow many people to work simultaneously, simultaneously का मतलब होता है एक साथ, on a data store in a database. और इसी तरह एक कंप्यूटर में कई, एक कंप्यूटर के थ्रू कई यूजर्स उसमें वर्क कर सकते हैं और एक साथ उसमें डेटा स्टोर कर सकते हैं। Ease of communication, ease of communication मतलब कम्युनिकेशन में आसानी, ईज का मतलब होता है आसान। Computer network allow people to communicate through emails, computer network क्या करता है कि कम्युनिकेशन मतलब एक कम्युनिकेशन मतलब अपने विचार, मतलब कंप्यूटर की डेटा फाइल को शेयर करना कम्युनिकेट कहलाता है हमारा। Emails and instant messaging facility, तो कम्युनिकेशन में ये आसान हो जाता है कि हम मेल भेज सकते हैं, मैसेज फैसिलिटी बहुत अच्छी हो जाती है। This make makes a transmission of information easier, ये क्या कहता है डेटा को ट्रांसफ़र करना, मेल्स को ट्रांसफ़र करना उनको आसान बनाता है, मोर इफिशिएंट और भी आसान बनाता है, एंड लेस एक्सपेंसिव, और इसमें खर्चा भी कम होता है।
समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया होगा तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिएगा मुझे। टाइप ऑफ नेटवर्क आज और हम स्टार्ट करने वाले हैं नेटवर्क के टाइप कौन-कौन से होते हैं। This is most important topic. ये हर क्लास में और जब तक आप computer पढ़ेंगे तो ये आपके काम आएगा, इसलिए अभी से इसको क्लियर, क्लियर करके चलें। मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है और इससे रिलेटेड मैं क्वेश्चन भी पूछूँगा वीडियो खत्म होने के बाद। ओके, कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकता हूँ और आपको कोई इंक्वायरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। चलो स्टार्ट करते हैं। The following are the type of network based on the geographical area. ये हमारी भूमंडलीय एरिया पर आधारित है, आर कवर्ड और स्केल ऑफ द नेटवर्क। चलिए इसको देखते हैं। ये पर्सनल एरिया नेटवर्क सबसे पहले जानते हैं पैन, पर्सनल एरिया नेटवर्क। वैसे पैन, पैन कार्ड भी होता है, लेकिन यहाँ पैन का मतलब पर्सनल एरिया नेटवर्क है और पैन कार्ड की फुल फॉर्म होती है परमानेंट अकाउंट नंबर। अब PAN is a computer network organise around a person. ये क्या होता है कि ये जो भी व्यक्ति होता है मतलब उसके आसपास ही ये नेटवर्क होता है। It is use to use for communicate between devices such as a phones. और ये किसमें, ये कम्युनिकेशन किसमें होता है आसानी से, सच एज जैसे फ़ोन है, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट्स हैं, प्रिंटर्स हैं, लैपटॉप्स हैं, etcetera. We can use these networks to transfer file and photo between the various devices. और इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, हम फोटो ट्रांसफ़र कर सकते हैं, प्रिंट दे सकते हैं। ये तो PAN permanent, personal area network कुल मिला के यही है कि आपका अगर स्कूल है या अक्सर स्कूल्स में है या छोटे-छोटे ऑफिस में है, यहाँ पर यूज किए जाते हैं। चलिए देखते हैं। अब जैसे ये नोटबुक है, डिजिटल कैमरा है, कंट्रोलर है, डिजिटल टेलीविज़न है, ये सब कनेक्शन हैं, एक दूसरे से कनेक्ट है, मतलब आसपास के एरिया में। ये आसपास का एरिया अगर इनका होता है तो आसानी से कनेक्ट हो जाते हैं। इसके लिए हमारी कौन सी टेक्नोलॉजी काम करती है, कौन सा नेटवर्क, पेन। ओके, चलते हैं next, local area network, LAN. A LAN is a computer network that limited to a local area such as a laboratory, a school or an office building. मतलब लैन कहाँ काम करता है हमारा, ऐसे लोकल एरिया नेटवर्क है, लेबोरेटरी है हमारे पास, या स्कूल्स की बात करें या ऑफिस की बात करें। केबल्स वायर्स, और ये किसके थ्रू कनेक्ट होता है, ये केबल्स के थ्रू कनेक्ट होता है। देखिए एक पीसी से ये कई सारे पीसी हमारे कनेक्ट हैं। और low power radio waves wireless, मतलब वायरलेस भी यूज कर सकते हैं, लो पावर का, ज़्यादा हाई पावर का नहीं चाहिए। Are use for the connection in a LAN, LAN में इनको यूज करते हैं। अ वायरलेस लैन और W LAN wide local area network is also sometimes called L A W N. इसको क्या कह सकते हैं हम, local area wireless network. Okay, नेक्स्ट टॉपिक क्लियर करते हैं, computer एरिया नेटवर्क। इसको क्या बोलते हैं? CAN. A CAN is computer network that connect multiple local area network. LAN in a limited geographical area. A CAN is smaller than a wide area network or metropolitan area network. It can be set up by college, company and so on. मैंने ये पैराग्राफ क्यों पढ़ा पूरा, क्योंकि इसमें इसके थ्रू आप क्लियर कर सकते हैं। तो कैन का यूज होता है, जैसे हमारा कॉलेज है, कंपनी है, ऐसे वहाँ पर कैन का यूज किया जाता है। तो फिर से मल्टीपल लोकल एरिया नेटवर्क मतलब एक जैसे, मतलब, आ, computer, सॉरी, कंपनी के पास में कंपनी है, कंपनी बड़ी भी होती है, यानी एक से ज़्यादा एरिया जो लोकल में ही आते हों वहाँ इसको यूज किया जाता है। एक CAN is smaller than wide area network, पर ये किससे छोटा होता है? वैन से छोटा होता है। लैन कैन वैन, मतलब इसका वैन आने वाला है। ओके, आई होप कि आपको कैन भी समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। MAN, metropolitan area network. A MAN is a computer network that usually cover a larger area than LAN. मतलब लैन से बड़ा एरिया जहाँ होता है वहाँ मैन का यूज करते हैं। For example a network of then connect two office. अगर दो ऑफिस को हमें जोड़ना है इन ए सिटी, जो एक ही सिटी में हो, a neighbourhood area and so on, या फिर उसके आसपास के एरिया हो, पड़ोसी एरिया हो, तो वहाँ पर हम मेट्रोपॉलिटन का यूज करते हैं। ऐसा आप फिगर में देख सकते हो कि यहाँ से आसपास के एरिया को कनेक्ट किया गया है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, wide area network. A WAN is computer network that spans a wide geographical area. ये क्या होता है? वाइड एरिया नेटवर्क होता है हमारा जियोग्राफिकल एरिया, मतलब एक बड़े एरिया से में इसको कवर किया जाता है। A WAN may be spread across cities. ये कहाँ होता है, किसको, कि, किससे बाहर हो सकता है? हमारा सिटी से बाहर हो सकता है, कंट्री, पूरे देश में हो सकता है। सबसे अच्छा आप जान लीजिए कि आप वाइड एरिया नेटवर्क यूज करते हो कहीं भी, जहाँ भी बैठ के आप अपने मोबाइल में, computer में नेट यूज करते हो, ये वाइड एरिया नेटवर्क है। सबसे बड़ा एग्जांपल आपके हाथ में फ़ोन है या अभी यूट्यूब देख रहे हो तो ये वाइड एरिया नेटवर्क के थ्रू ये चल रहा है। Wide area network in form by the connecting LANs and MANs. ये किसके फॉर्म में होता है कि दोनों को कनेक्ट कर लेता है, लेंस और वैंस, मतलब इन दोनों को मिला के ही वाइड एरिया नेटवर्क बना हुआ है। Computer और network across long distance, computer या नेटवर्क वो क्या हो, लॉन्ग डिस्टेंस में हो या उससे ज़्यादा हो, are usually connected with optical fibre cables. देखो केबल नेटवर्क में केबल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आगे जाके हम केबल्स के बारे में पढ़ेंगे। तो जब नेट चलता है तो नेट आप बस इतना जान लीजिए कि नेट चलाने के लिए सबसे ज़्यादा यूज वाइड एरिया में ऑप्टिकल फाइबर केबल्स यूज होती हैं, सबसे फास्ट नेट स्पीड देती हैं। सैटेलाइट रेडियो, लिंक और माइक्रोवेव रेडियो लिंक, मतलब सैटेलाइट के थ्रू। सैटेलाइट क्या करता है कि जैसे आपके पास एंटीना है, एंटीना ज़मीन पर है और हमें एक जगह से दूसरी जगह कम्युनिकेट करना है, तो वो क्या करेगा, सैटेलाइट को अपने सिग्नल्स भेजेगा और सैटेलाइट जहाँ दूसरी जगह आप भेजना चाहते हो वहाँ उसको सिग्नल डाउन करेगा। मतलब इसको अपलिंक बोलते हैं और इसको डाउन लिंक बोलते हैं। ओके, आई होप कि आपकी समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में लिख भेजना कि आपकी समझ में आ गया। तो आज इस पार्ट में हम इतना ही कंप्लीट करेंगे, देन नेक्स्ट पार्ट में हम कल कंप्लीट करेंगे। अगर आप वास्तव में मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना। Thank you for much, thank you for watching my video.